Good morning everyone. Kids, English में आज हम लोग एक रिवीजन वर्क करेंगे, जिसमें आज मैंने दो टॉपिक्स लिए हैं। एक है एंडिंग वर्ड्स और दूसरा है जेंडर। ठीक है, तो एंडिंग वर्ड्स बेटा आपने कुछ दिन पहले सीखा था, इसलिए इसको अभी रिवाइज कर लेंगे तो और अच्छी प्रैक्टिस हो जाएगी, राइट। तो बेटा आपको पता है एंडिंग वर्ड्स क्या होते हैं? इससे पहले हमने आ, क्या सीखा था? बिगनिंग वर्ड्स। बिगनिंग वर्ड्स में क्या था याद करो, उसमें आपको स्टार्टिंग वाले, बिगनिंग होता है स्टार्टिंग, शुरू, ठीक है, शुरू वाले टू लेटर्स दिए जा गए थे, जिसको लेकर आपको टू टू वर्ड्स राइट करने थे, ठीक है। तो वो थे बेटा बिगनिंग वर्ड्स। और एंडिंग वर्ड्स में क्या है, यहाँ पे जो लेटर्स आपको दिए गए हैं ये आपको वर्ड के एंड में आने चाहिए। जो आप शब्द बनाओगे ना, उसके लास्ट में ये टू वर्ड्स आने चाहिए। इसमें थोड़ा मेहनत लगेगा, थोड़ा सोचना पड़ेगा, है ना। तो कई बार जैसे छोटे बच्चे हो ना अभी आप, तो आप इसको स्टार्टिंग में ही लगा दोगे, इसलिए आपको पहले हेडिंग पे पूरा ध्यान देना है, इसको क्लियर होना चाहिए, बार बार देखना है हम लोग क्या कर रहे हैं। एंडिंग वर्ड्स, एंडिंग वर्ड में मैंने अभी क्या बताया कि ये जो टू लेटर्स हैं इसको लास्ट में आना चाहिए, एंड में आना चाहिए। आपको टू टू वर्ड्स ऐसे सोचने हैं जिसमें ये लेटर्स जो हैं लास्ट में आए। जैसे फर्स्ट में है डबल एस, अब ऐसे वर्ड सोचने हैं जिसके लास्ट में डबल एस आएगा। सोचो बेटा, बहुत इजी है। ग्लास, क्लास, ग्रास, है ना, डबल एस आया ना, ड्रेस। तो बेटा आपको कितने राइट करने हैं? टू। अब कौन से राइट करोगे? जिसके स्पेलिंग आपको अच्छे से आते हैं। जैसे class, C L A double S class, G L A double S glass, या G R A double S grass. Okay, तो ऐसे बेटा सेकंड में है ओके। अभी देखिए इसमें भी ओके आ गया है, तो इसके लिए आप क्या लिखोगे? बुक, कुक, है ना, टुक। तो उसमें क्या आएगा? बुक, बुक कैसे लिखते हो? ये तो सबको आता है ना, बी डबल ओ के, तो उसमें लास्ट में आया ना ओ के। और कुक लिखोगे C double O K, cook, T double O K, तो लास्ट में आ रहा है ना बेटा। जब आप राइट कर लोगे उसके बाद फिर आपको चेक करना है कि लास्ट में यही लेटर्स आ रहे हैं। कई बार क्या होता है, हम लोग सोचते हैं कुछ और, लेकिन राइट करने के बाद वो सही आंसर मैच नहीं करता। इसलिए जब भी आप राइट करोगे आपको चेक कर लेना है, क्योंकि ये एंडिंग वर्ड्स हैं, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन होता ही है। थर्ड में है ई ए।
अब ये सोचना है ला, किसके लास्ट में ई ए आता है, ठीक है? आपको सोचना है, मैं भी सोच रही हूँ, बोलिए। तो इसमें है T, T E A T, P E A P, ठीक है? और टी मीन्स चाय, पी मीन्स मटर, राइट। ऐसे ही फोर्थ में है सी के। सी के के लिए क्या लिखोगे आप? सी के के लिए जो लास्ट में है D you see के डक, है ना? और क्या लिख सकते हो? डी you see के डक और एल you see के लक, ठीक है? लक मीन्स किस्मत, किस्मत। फिफ्थ में है एन जी, जिसके लास्ट में एन जी आएगा, ऐसे वर्ड्स आपको सोचने हैं, है ना? R I N G ring, S I N G sing, W I N G wing, ठीक है? तो बेटा इस तरह से आप नए नए वर्ड्स और भी बना सकते हो। आपके पास टाइम है, आप सोच सकते हो, हो सकता है आप, आपको ऑलरेडी मेरे से अच्छे वर्ड आते होंगे। तो आपको बस ये ध्यान रखना है कि लास्ट में ये लेटर्स आने चाहिए और जो भी वर्ड आप राइट करोगे उसका कुछ मीनिंग होना चाहिए। लास्ट में है ए टी, ये तो सबसे इजी है ना, A T, cat, rat, bat, है ना? तो कितने सारे लिख सकते हो। आप कोशिश करोगे नए नए वर्ड सीखना है, है ना? तो ये आपका कंप्लीट हुआ एंडिंग वर्ड्स। तो मैंने सबके आंसर बता दिए हैं, आप लोग बना लोगे। और ये है बेटा जेंडर। जेंडर में ये भी हम लोग पहले कर चुके हैं, जैसे tiger, T I G E R, tiger. Tiger क्या क्या लिखोगे? टाइग्रेस, ये सब बच्चों को आता है, लेकिन स्पेलिंग थोड़ा सा चेंज है। T I G R E double S, T I G E R double S कर दोगे तो रॉन्ग हो जाएगा। T I G R E double S, tigress. Next है father, F A T H E R, father. Father का क्या होगा? Mother, M O T H E R, mother. ऐसे ही boy, B O Y boy, boy का girl, G I R L, girl. Fourth में है peacock, P E A C O C K, peacock. Peacock का पी हेन, कॉक की प्लेस में आपको हेन कर देना है। P E A H E N, hen, peacock, peahen. Prince, P R I N C E double S. इसमें कुछ बच्चे जब प्रिंसेस राइट करते हैं तो ई छोड़ देते हैं, वो भी रॉन्ग हो जाएगा बेटा। पहले आपको प्रिंस राइट कर लेना है, P R I N C E double S, princess.
नेक्स्ट है मैन, मैन का वुमन। तो बेटा अभी अभी जैसे एग्ज़ाम गया था, तीन चार बच्चों ने उसमें आंसर लिखा था मैन का वुमेन कर दिया था। तो आपने क्या लिखना है, डब्ल्यू ओ, यहाँ पे कुछ चेंज नहीं करना है, W O M A N, woman, ठीक है। तो बेटा वुमेन किसके लिए लिखते हैं, जब एक से ज़्यादा औरतें होती हैं तो वुमेन। आपको क्या लिखना है, बच्चों ने क्या लिखा था, W O M E N. तो उससे बेटा इतना ई और ए में भी आपका मीनिंग ही चेंज हो जाता है, ठीक है। जब हम लिखेंगे मैन तो उसका होगा वुमन, तब जब मैन लिखेंगे तो वुमन, ठीक है। इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है, जो मैंने अभी बताई है ये हमेशा आपके काम आएगी, ठीक है बेटा। जैसे आंसर लिखते हैं पहले इसको भी देख लेना है। तो इंग्लिश में ये दो टॉपिक आप कर लोगे, आंसर मैंने सबका बता दिया है। इंग्लिश कॉपी में अच्छी अच्छी राइटिंग में बनाते जाना है। मुझे उम्मीद है कि अभी किसी को मुश्किल नहीं लग रहा होगा, आप अब बड़े हो गए हो, हम लोग बहुत कुछ सीख चुके हैं, ठीक है। तो इंग्लिश में बेटा आज इतने।